चलिए एक और क्वेश्चन है, देखते हैं क्या डिमांड है। कहता है from the following information calculate value of equity shares. ठीक है sir, the paid up share capital of the company, paid up share capital of the company thousand share आपका है थाउजेंड। इसके बाद आगे देखें पंद्रह परसेंट प्रेफरेंस शेयर है हंड्रेड रुपीज का एक, और आगे कहता है बीस हजार, मैं थोड़ा सा करेक्ट करूं तो हजार आपके प्रेफरेंस शेयर है पंद्रह परसेंट वाला, जिसकी एक की कीमत कितनी है सौ, तो मैं यहां लिख लेता हूं सर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल पंद्रह परसेंट वाले हैं हजार और एक की वैल्यू सौ, दैट इज आपका एक लाख। ठीक है, मैं लिखता भी जा रहा हूं। इसके बाद आगे देखो, आगे क्या कहता है, बीस हजार इक्विटी शेयर दस रुपए वाला है, तो सर इक्विटी शेयर कैपिटल भी है बीस हजार है और दस वाला दैट इज दो लाख रुपए का। आगे कहता है the average annual profit after providing depreciation and taxation amount seventy five thousand, यानी प्रॉफिट दे रहा है आपको, ये प्रॉफिट आफ्टर क्या दे रहा है, टैक्स कितने रुपए का दे रहा है, seventy five. It consider necessary transfer इतने करने, नेसेसरी ट्रांसफर इतने मतलब दस हजार रुपए रिजर्व में ट्रांसफर कर देना है। The general reserve before declaring dividend, ठीक है सर, डिविडेंड डिक्लेयर करने से पहले भेजना है। The normal rate expected in investor का है कि normal rate expected by the investor on equity share from the type of business carry ten percent का हमारा रेट ऑफ रिटर्न होता है नॉर्मली। तो आप सवाल को कहीं भी क्वेश्चन में नहीं बोला कि कौन सा मेथड अप्लाई करना है, और ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है, तो आपको समझना पड़ेगा कौन सा मेथड यहाँ पे अप्रोप्रिएट है, लग सकता है। नेट एसेट्स मेथड तो लग ही नहीं सकता यहाँ, क्योंकि एसेट्स की लाइबिलिटी की भी पूरी जानकारी कहाँ है, सिर्फ इक्विटी और प्रेफरेंस दिया। डिविडेंड यील्ड मेथड लगेगा, क्योंकि मैंने क्या बोला था वहां पे आपको पहले से रेट ऑफ रिटर्न देगा, प्लस आपको प्रॉफिट भी दे रहा है, कुछ जनरल रिजर्व की भी बातें कर रहा है, तो सारी बातें कर रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग निकाल लेते हैं। तो सर सबसे पहले हम तो प्रॉफिट निकाल लेते हैं फॉर इक्विटी शेयर।
सबसे पहले प्रॉफिट निकाल लेते हैं फॉर इक्विटी शेयर। कैसे निकालोगे, अभी सीखा था हमने। सबसे पहले लिख लेते हैं profit, profit after tax. Sir amount कितने का होगा, दैट इज <coughs> 75। इसमें से क्या माइनस करेंगे, सबसे पहले जनरल रिजर्व, फर्क नहीं पड़ता, परसेंटेज तो इसी का निकालोगे, वैसे अमाउंट दे रखा है कोई फर्क ही नहीं है। फिर माइनस क्या कर दोगे, प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड। सर 15% प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड है और 1 लाख है तो कितने आ जाएँगे, दैट इज आपका जो अर्निंग आ जाएगा यहाँ, या प्रॉफिट बोल लो फॉर इक्विटी, कितने आ जाएँगे फॉर इक्विटी बताओ, 50,000। अब हम डिविडेंड का रेट निकाल लेंगे। सर डिविडेंड का रेट कैसे निकलेगा सर? सर आप लिख लो अर्निंग और divided by value of into में 100। सर अर्निंग कितनी है, वैल्यू ऑफ इक्विटी कितनी दे रखी है आपको, 2 लाख है ना, इनटू में 100 तो कितने आते हैं, 40%। चेक करिए एक बार, 40% आ रहा है, हाँ 25 आ रहा है, 5 4 25, ठीक है। अब हमें एक अपना डिविडेंड रेट मिल गया, एक कौन सा रेट है हमारा, नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न, तो वैल्यू ऑफ शेयर क्या होगा, एक हमारा डिविडेंड रेट जो हमने फाइंड किया है divided by normal rate into में paid up capital. Sir dividend rate कितना है हमारा, 25 डिवाइडेड बाय क्वेश्चन में 10 इंटू में पेड अप कितने का था 10, तो कितने आ गए ये 25 रुपए। यही सवाल में पूछा था आपको वैल्यू ऑफ शेयर्स निकालना था और जो कि हमने निकाल दिया कितने, 25 रुपए। ठीक है, समझ में आया। चलिए इस क्वेश्चन को मुझे दोबारा ही करना पड़ेगा। टैक्स रेट बारह परसेंट, नॉर्मल रेट पच्चीस percent, working note clearly show करा हुआ है। चलो दोबारा क्वेश्चंस, हम सारे क्वेश्चंस ये एग्जाम में आए हुए हैं।
और ये चैप्टर मैं बोलूँ ना तो एग्जाम में पूछा भी जाएगा, और बाकी कैश फ्लो और अदर जितने भी चैप्टर हैं ना आपकी किताब में, उसका तो टेन परसेंट भी नहीं है ये। आप भी देख रहे हो कि सिंपल सा क्वेश्चन है, कुछ एक पॉइंट पूछता है और हम जवाब दे देते हैं, ठीक है। चलिए सवाल में क्या है, जब कभी भी आपको नॉर्मल रेट दे देगा ना तो समझ जाना कि आपसे वो डिविडेंड यील्ड वाला मेथड पूछने की कोशिश कर रहा है। यही हमारा था नॉर्मल। बाकी यहाँ पे नेट एसेट्स भी हो सकता है, तो मैं दोनों मेथड से करके दिखा दूंगा क्या आ रहा है, ठीक है। कहता है the following balance sheet of P merchandise limited इकतीस मार्च, हमें एसेट्स लाइबिलिटी और साथ के साथ कुछ एसेट्स दे दिया, और हमें प्रॉफिट निकालने के लिए उसने कुछ एक प्रॉफिट दे रखा है, जिसमें से सेल्स दे दिया उसने, ऑपरेटिंग कॉस्ट दे दिया और इंटरेस्ट दे दिया, खर्चे यानी इनकम दे दिया और उसके कुछ खर्चे, और हर साल का दे रखा है। अज्यूम रेट ऑफ टैक्स साठ परसेंट रहेगा और अर्निंग बारह परसेंट रहेगा हमारा। तो हम डिविडेंड वाले को फॉलो करेंगे। यहां पे आप नेट एसेट्स मेथड से भी निकाल सकते हो। सर नेट एसेट्स मेथड से कैसे निकालेंगे? टोटल ऑफ एसेट्स कर लेंगे, उसमें से माइनस कर देंगे हम प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, और एक हमारा जो प्रिलिमिनरी एक्सपेंस होता है ना ये भी माइनस हो जाता है। तो हम दोनों से कर लेते हैं, पहले इसको नेट एसेट्स मेथड से निकाल लेता हूं। नेट एसेट्स मेथड से सर, नेट एसेट्स मेथड से हमारे पास टोटल एसेट्स गिवन है। सर टोटल एसेट्स क्या गिवन है सर? दैट इज आठ लाख पच्चीस हजार। सवाल ने कहा नहीं, मैं अपनी मर्जी से निकाल रहा हूं। माइनस कर दो इसमें से क्या प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, दैट इज कितने का था हमारा, माइनस कर दो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, कितने का है, है ही नहीं, चलो माइनस कर दो एक्स लाइबिलिटी, तो लाइबिलिटी तो सर है, कितने हैं चार लाख, ये आ गया हमारा नेट एसेट, कितने आगे फटाफट माइनस करो, कितने आगे तीन लाख पच्चीस हजार। अब इसको डिवाइड किससे कर दें हम, नंबर ऑफ शेयर से, तो value of shares that is तीन लाख पच्चीस हजार डिवाइडेड बाय आपको शेयर दे रखा है ढाई लाख दस रुपए का, दैट इज आपका पच्चीस हजार। निकाल दो क्या आ गई वैल्यू, कितने? तीस रुपए, तेरह। ये वैल्यू आ गई, ये नेट एसेट्स मेथड से। सवाल में कुछ नहीं बोला था तो ये आंसर जो निकाल के दिखा है दिखाया ना, ये पता है कौन से मेथड से निकाल के दिखा रहे हैं? डिविडेंड के हिसाब से। तो नेट एसेट्स मेथड से आगे अब डिविडेंड वाले से भी देख लेते हैं। एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, bcom ऑनर्स में क्वेश्चन आया, बच्चों ने, बच्चे ना इस वाले सवाल में ये देख के घबरा गए। एसेट्स हमारा चाहिए वो एसेट्स जिसकी वैल्यू हो, मार्केट वैल्यू, और हमेशा preliminary expense, underwriter share, discount on issue of shares, इनका मार्केट वैल्यू हमेशा जीरो ही होता है। कभी भी आप प्रिलिमिनरी एक्सपेंस को क्या है, वो तो आपका एक फिक्टिशियस एसेट्स है, इसको मार्केट में बेचने जाओगे तो मार्केट वैल्यू बताए या ना बताए ऑलवेज क्या होगा, जीरो। इसलिए क्या करते हैं, माइनस कर देते हैं। मैंने पीछे फॉर्मेट में नहीं लिखा था लेकिन मैंने अभी बता दिया आपको, ठीक है। तो बच्चे इस वाले पॉइंट को देख के घबरा गए, सर ये क्या है। तो जब कभी भी आपको तीन चार सालों का प्रॉफिट दे देगा तो हमेशा एवरेज प्रॉफिट का इस्तेमाल करिएगा। हमेशा किसका लेना होगा हमें, एवरेज प्रॉफिट का। <coughs> तो चलिए कितने साल का प्रॉफिट था, हम पहले प्रॉफिट को निकाल लेते हैं। कितने साल का दे रखा था सर, एक दो तीन चार पांच सालों का प्रॉफिट है। मैं पांच कॉलम बना लेता हूं, first, second, third, fourth, fifth, fifth, ठीक है। सबसे पहले सेल्स दे रखा है आपको सर, सेल्स कितना है, छह सात आठ पांच नौ, छह सात आठ और क्या था, पांच और नौ, पांच और नौ लाख। ऊपर ईयर भी लिख ही देते हैं सिस्टमेटिक, तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह, दो हजार तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह। ये हम निकाल रहे हैं प्रॉफिट कैलकुलेट पर्टिकुलर। माइनस क्या कर दोगे इसमें से, एक्सपेंस। सर एक्सपेंस क्या क्या है सवाल में, सबसे पहले ये भी आपका एक्सपेंस है और इंटरेस्ट भी एक्सपेंस है, माइनस कर दीजिए। सबसे पहले माइनस कर दोगे आप एक्सपेंस, तो एक्सपेंस है ऑपरेटिंग कॉस्ट की बात करें तीन पैंतालीस, तीन पिचानवे, तीन पैंतालीस, थ्री नाइन्टी फाइव और चार लाख पैंतालीस हजार।
अगला है हमारा 295 495, 295 495, ठीक है। माइनस क्या कर देंगे आप, इंटरेस्ट। अगर इंटरेस्ट की हम बात करें, इंटरेस्ट क्या है, हर किसी का फिक्स है पच्चीस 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 हजार, पच्चीस हजार ही है ना इंटरेस्ट हमारा, पच्चीस पच्चीस पच्चीस। सवाल में देखो तो लॉन्ग टर्म बोरोइंग का भी दे रखा है आपको 12%, और 12% अगर निकालते हो 2.5 लाख का तो कितना बनता है, दैट इज 30,000। कितना बनता है हमारा? तो यहां पे है ये इंटरेस्ट ऑन लोन, यहां पे क्या है ये इंटरेस्ट ऑन लोन। तो सवाल के हिसाब से सर डिबेंचर वाला भी तो इंटरेस्ट माइनस होना चाहिए ना, क्योंकि सारे इंटरेस्ट माइनस करोगे, ये लोन वाला इंटरेस्ट है, हमें किसका इंटरेस्ट माइनस करना पड़ेगा और डिबेंचर। तो डिबेंचर वाला इंटरेस्ट कितना बन रहा है, 30,000 बन रहा है। सर कैसे बन रहा है 30,000? तो 2.5 लाख रुपए पे आप 12% निकालिएगा तो बन रहा है कितना, तो सिंपल सी बात है आप तीस तीस हजार रुपए हर जगह से माइनस कर दीजिए। एक और इंटरेस्ट माइनस कर दीजिए, दैट इज, अब यहां एक प्रॉफिट जनरेट हो जाएगा। हर एक का निकालिए, हर एक स्टूडेंट एक एक का निकाल ले, जल्दी हो जाएगा। पहले का मैं निकाल रहा हूं, दूसरे का कोई और निकाल ले। 2 लाख, दूसरे का बताइए, दूसरे का 2.5 लाख, चलिए दूसरे का 2.5 लाख, तीसरे का 3 लाख, इसका 15 और 16 का भी निकालिए, और इसका, इसके बाद ये आ गया प्रॉफिट। क्या इसमें से टैक्स माइनस है? क्या इस प्रॉफिट में से टैक्स माइनस है? नहीं है। तो बिफोर टैक्स माइनस क्या कर देंगे इसमें से टैक्स। टैक्स का रेट आपको सिंपली क्वेश्चन में 60% कह रहा था, तो आप 60% निकाल लेंगे, इसका निकलेगा 60% तो एक बीस, इसका 60% एक पचास, इसका 60% एक अस्सी, एक पचास का 60% नब्बे, और तीन पचास का 60% दो दस। अब जो हमारे पास प्रॉफिट निकल के आएगा दैट इज प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है कि नहीं? <coughs> ये आ गया हमारा 80, ये आ गया 1 लाख और ये आ गया वन, वन ट्वेंटी या 20, और ये आ गया 60 और ये 140। एवरेज प्रॉफिट कैसे निकालते हैं? आपने ट्वेल्थ क्लास में बहुत सीखा है गुडविल वाले चैप्टर में। सभी को जोड़ के किससे डिवाइड कर देंगे, क्योंकि 5 सालों का प्रॉफिट है तो 5 से डिवाइड कर देंगे। तो अब सभी को मैं जोड़ लूं अगर 80, एक अस्सी, एक बीस, साठ, एक चालीस, टोटल कितने हो गए? 5 लाख हुए। कितने आ गए? आपका प्रॉफिट आ गया 1 लाख। दैट इज प्रॉफिट क्या आ गया आपका? पहले यहां तक देख लीजिए आप, ये सिंपल सा इक्वेशन है जो उस क्वेश्चन में बोला हुआ था। प्रॉफिट कितने आ गए? 1 लाख आ गए। चलिए अब सिंपल सा हम मेथड से कैलकुलेशन कर लेते हैं। क्या बोला था मैंने? Profit after tax. Sir profit after tax निकाल लिया, क्या था? 1 लाख माइनस क्या कर दो, ट्रांसफर करना जो भी है आपको जनरल रिजर्व में। तो सवाल में क्या जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करने की कोई बात कह रहा है? तो यहां पे कहीं भी सवाल में जनरल रिजर्व करने की कोई भी बात नहीं कर रहा सर। ठीक है सर, जीरो है। अब मैंने कहा माइनस कर दो प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड, प्रेफरेंस शेयर ही नहीं है तो डिविडेंड काहे का? कितने आ गए? 1 लाख। अब 1 लाख जो आया है इसके बाद हम डिविडेंड रेट निकाल पाएंगे। डिविडेंड रेट क्या होता है सर? 1 लाख रुपए divided by value of shares. Value of shares अगर देखो तो कितने का है हमारा? 2.5 लाख का, तो डिवाइड 2.5 लाख इंटू में 100, क्या आया? 40। अब डिविडेंड वैल्यू पर शेयर निकालने के लिए क्या था, जो हमने डिविडेंड रेट निकाला, डिवाइड कौन सा रेट करते हैं जो दे रखा होता है सवाल में, और इनटू में पेड अप कैपिटल। तो dividend value per share is equal to dividend rate divided by जो आपका नॉर्मल रेट है या कैपिटल रेट भी बोल देते हैं इसे हम, इनटू में पेड अप। तो सर डिविडेंड रेट 40, सवाल में क्या दे रखा था 12.5 और शेयर 10 का था, 12.5 और शेयर कितने का है, सॉल्व कर लीजिए क्या आ रहा है।
थर्टी टू क्लियर है? तो जो पीछे आंसर दे रखा था वो इस वाले मेथड से था, मैंने इससे भी कर दिया इसको। अब एग्जाम में तो बोला जाएगा, वैसे अगर नहीं बोला गया तो आपकी इच्छा इससे करें, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा जब ये वाला रेट मिल जाए ना तो समझ जाइए कि एग्जामिनर डिविडेंड यील्ड वाला ही पूछने की कोशिश कर रहा है आपसे।